जय हिंद मेरे प्यारे साथियों CISF ASI LDCE exam success में आप लोग सभी को मोस्ट welcome. जैसे कि इससे पहले हम तीन क्लास कर चुके हैं आर्टिकल का, तो ये हमारा चौथा क्लास है आर्टिकल का। इसमें हम लोग जो क्लास कर रहे थे दा का यूज, आर्टिकल दा का यूज, तो अभी तक हम लोग नौ रूल कंप्लीट कर चुके हैं। अभी दसवां रूल में आएंगे। देखिए दसवां रूल क्या बोलते हैं। दसवां रूल में आपको बताया जा रहा है कि हिस्टोरिकल बिल्डिंग और फोर्ट, हिस्टोरिकल बिल्डिंग और फोर्ट के साथ में क्या होगा आपका, कभी भी आएगा तो आर्टिकल दा का जो पहले आपका आर्टिकल दा का यूज होगा, अर्थात हिस्टोरिकल बिल्डिंग फोर्ट के पहले आर्टिकल दा का यूज होगा। तो इसमें देखिए आपका एग्जाम्पल का तौर पे आपको लेके आए हैं, जैसे देखिए इसमें लिखा है the Red Fort, the Taj Mahal, ठीक है, ये सब के साथ में आर्टिकल दा का यूज होता है। और एक चीज़ आप नोट करके, आप लोग आपका नोट कर रहे हैं तो नोट करके लिख के रख लीजिए कि जैसे व्हाइट हाउस होता है, राष्ट्रपति भवन है, उसके पहले भी दा का यूज होता है, मगर पार्लियामेंट के पहले, जैसे आपको दे देगा पार्लियामेंट, पार्लियामेंट, पार्लियामेंट के पहले दा का यूज नहीं होता है, मगर वही पार्लियामेंट लिख देगा पार्लियामेंट ऑफ इंडिया, तो उसका पहले जैसे पार्लियामेंट उसके साथ में लिख देगा पार्लियामेंट ऑफ द इंडिया, ऐसा करके लिख देगा तो आपका उससे पहले दा का होगा। पार्लियामेंट वर्ड का पहले दा का यूज नहीं होता है। तो ये हमारा दसवां रूल हो गया। चलिए अभी आप चलते हैं ग्यारहवां रूल में चलते हैं। देखिए अभी चलते हैं ग्यारह नंबर रूल पे। ग्यारह नंबर रूल क्या है? फिजिकल पोजीशन। जो फिजिकल पोजीशन के पहले आर्टिकल दा का यूज होता है। फिजिकल पोजीशन मतलब क्या, क्या जो सब मतलब जैसे फिजिकल पोजीशन का अर्थ है, जैसे फिजिकल पोजीशन दर्शाने वाला जो शब्द होता है उससे पहले आर्टिकल दा का यूज होता है। जैसे आप देखिए the first, the second, the last, the second last, the centre, the top, the bottom, the middle, ये जितना भी वर्ड है इसके साथ में आर्टिकल दा का यूज होता है। जैसे देखिए यहाँ पे एक लेके आया है, answer to dash second question in this exercise is incorrect. इसमें क्या होगा, as per rule answer to the second question is this exercise is incorrect. तो ये आपका ग्यारह नंबर रूल भी हो गए। अभी आपको चलना है बारह नंबर रूल में। देखिए बारह नंबर रूल क्या बोलते हैं। बारह नंबर रूल क्या बोलते हैं कि जैसे वार रिवोल्यूशन, वार और रिवोल्यूशन जो शब्द है इसके पहले आर्टिकल दा का यूज होता है। जैसे The first world war, the second world war, the battle of Plassey, the industrial revolution, ये सब क्या है, ये सब वर्ड का पहले आर्टिकल द का यूज होता है। मगर देखिए इसमें नोट में लिखा हुआ है, जैसे इस टाइप में लिखा रहेगा डैश वर्ल्ड वॉर, ये रोमान में वन लिखा रहेगा, तो इसमें फर्स्ट वर्ल्ड इस, इसमें आपका आर्टिकल द का यूज नहीं होगा, ये नो आर्टिकल होगा, क्योंकि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर बोलने से ठीक है, मगर वर्ल्ड वॉर फर्स्ट करने से रोमान में वन लिखा हुआ रहने से आपका नहीं होगा आर्टिकल द का यूज। तो ये बारह नंबर रूल भी आपका समाप्त हो गया। अभी चलिए हम तेरह नंबर रूल में चलते हैं। ये हमारा तेरह नंबर रूल है। देखिए तेरह नंबर रूल क्या बोल रहा है, तेरह नंबर रूल बोल रहा है किसी हेवनली बॉडी, हेवनली बॉडी जैसे हम लोग पहले, ये देखिए बहुत पहले हम लोग जब आर्टिकल पीपल आर्टिकल पढ़ते थे तो हम लोग बोलते थे कि यूनिवर्सल ट्रूथ। तो इसमें क्या हम इसको अलग से थोड़ा सा डेवलप करके बनाया कि हेवनली बॉडी, हेवनली बॉडी जितना भी हेवनली बॉडी होता है उस शब्द का पहले आर्टिकल द का यूज होता है। ऐसे दुनिया में एक, एक टाइप का बोल सकते हैं कि दुनिया में जो एक ऐसा अकेला चीज़ है उसका पहले आपको आर्टिकल द का यूज होता है। जैसे देखिए द अर्थ, द मून, उसके साथ में कर दीजिए the sun, the polar star, the north pole, ऐसा करके जो भी चीज़ है आप उसमें द वर्ल्ड, उसके साथ सभी का पहले आपका द का यूज होगा। तो ये आपका तेरह नंबर रूल खत्म हो गया। अभी चौदह नंबर रूल में चलते हैं। देखिए चौदह नंबर रूल क्या है, प्लूरल सरनेम। प्लूरल सरनेम का अर्थ क्या होता है, देखिएगा किसी किसी जैसे घर का बोर्ड में लिखा रहता है द मौर्या, मौर्याज, मौर्याज एस करके लिखा है, मौर्याज करके लिखा है। ये एस का अर्थ होता है कि वो होल फैमिली को दर्शाता है। तो जब भी ऐसा ही दा, ये आप समझ लिए कि दा दास, डी ए एस एच और एस करे रहेगा, तो आप इसमें दास का जो पूरा फैमिली को दर्शाता है, तो इस केस में आपका क्या होगा, आर्टिकल दा का यूज होगा कि ये इसको, इस सरनेम को बोला जाता है प्लूरल सरनेम। तो इस केस में आपका आर्टिकल दा का यूज होगा। चलिए अब ये पंद्रह नंबर रूल में चलते हैं। पंद्रह नंबर रूल देखिए क्या है। पंद्रह नंबर रूल है नाउन पर्टिकुलर। नाउन पर्टिकुलर का अर्थ है, जैसे आपको सबसे पहले दा का हम लोग यूज जब यूज का जब शुरुआत होती है तब आप बोलते हैं कि सर्टेन किसी केस में दा का यूज होता है, अर्थात पर्टिकुलर का अर्थ में। जैसे यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल दिया हुआ है द बॉय स्टैंडिंग, मतलब वो एक जो बॉय मतलब खड़ा है outside in my outside is my student, मतलब बाहर में जो स्टूडेंट खड़ा है वो मेरा छात्र है। तो इसमें वो मेरा छात्र है, ये पर्टिकुलरली आपको पता चल रहा है बॉय का, आपको इसमें आपको सर्टेन बना दिया, तो इसलिए आर्टिकल दा का यूज हुआ। तो शायद आप इस चीज़ को समझ पाए होंगे कि कैसे ये होता है। ये देखिए अभी तक हमारा ये तीन क्लास हो चुका था, ये चौथा क्लास है और मुश्किल से दो क्लास होगा आर्टिकल का। उसमें क्या होगा, आर्टिकल का जितना भी रूल है ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हम एक क्लास में जीरो आर्टिकल ख़त्म कर देंगे। तो हमारा क्लास को अच्छा लगने से आप तो जानते हैं क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। तो चलिए और ज़्यादा कुछ नहीं बोलेंगे, क्लास इतना तक ही है। जय हिंद।